नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Surjeet Shyamal और आप देख रहे हैं WorkerVoice.in। दोस्तों, आज मैं आपको वेस्ट बंगाल का न्यूनतम वेतन जो कि 1 जुलाई 2021 से लेकर के 31 दिसंबर 2021 तक कितना होगा उसकी जानकारी दूंगा। अलग अलग कैटेगरी में कितना महंगाई भत्ता बढ़ने के बाद आपका बेसिक डीए होता है। इसके साथ ही अगर आप वेस्ट बंगाल के अंदर किसी भी ज़िले में काम करते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के किसी विभाग में, तो आपके लिए एक अलग न्यूनतम वेतन का प्रावधान होता है, जिसकी भी जानकारी इस वीडियो में आपको देंगे। पश्चिम बंगाल का ये न्यूनतम वेतन बढ़ोतरी जिसकी जानकारी मैं देने जा रहा हूँ, यह किन किन कर्मचारियों पर लागू होगा, इसकी जानकारी के लिए इस वीडियो पे आप अंत तक बने रहें। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो जल्द से जल्द इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर क्लिक करें ताकि हम इस चैनल पे आप वर्कर से संबंधित जो भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। आइए दोस्तों, हम इसको स्टेप बाय स्टेप करके जानते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दें। दोस्तों, जैसा कि आज मैं आपको वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल में न्यूनतम वेतन बढ़ोतरी की जानकारी देने जा रहा हूं, जिसके हिसाब से 1 जुलाई 2021 से वेस्ट बंगाल के अंदर किसी भी ज़िले में आप काम करते हैं, किसी शॉप, होटल, रेस्टोरेंट, इसके अलावा कोई भी वाणिज्यिक संस्थान है जो कि शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट एक्ट के अंदर आते हैं, उन सभी कर्मचारियों के लिए ये लागू होगा। इसका मतलब जो मैं दर आपको बताऊंगा 1 जुलाई 2021 से, उससे कम आपको वेतन भुगतान नहीं किया जा सकता है। और इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि आप किसी भी राज्य के अंदर काम करते हो और अपने राज्य का न्यूनतम वेतन लेटेस्ट जानना चाहते हो तो पीछे जा कर के हमारे चैनल पे विजिट कर सकते हैं। और अगर आपको नहीं मिले तो नीचे कमेंट्स में लिख करके बता सकते हैं, क्योंकि जो भी अपडेट्स जानकारी आती है, जैसा कि आप कमेंट्स करते हैं तो मैं आपके लिए अपडेट करते रहता हूं। इसके साथ ही आपको हमारे ब्लॉग www.workervoice.in पे उसका नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा, जिसको दिखा करके आप अपने कंपनी या फिर मालिक से मांग कर सकते हैं। तो आइए हम 1 जुलाई 2021 से वेस्ट बंगाल का कम से कम कितना न्यूनतम वेतन होगा उसकी जानकारी लेते हैं। दोस्तों, अगर आप अनस्किल्ड में आते हैं तो जोन ए के अंदर एक दिन का तीन सौ बयालीस रुपया, इससे कम नहीं होना चाहिए, और मासिक आठ हज़ार नौ सौ चार रुपया। इसी तरह जोन बी में तीन सौ पाँच रुपया एक दिन का और सात हज़ार नौ सौ उनतीस रुपया मासिक से कम नहीं होना चाहिए। अगर आप सेमी स्किल्ड में आते हैं तो एक दिन का तीन सौ सतहत्तर रुपया और महीने का नौ हज़ार सात सौ पंचानवे, इससे कम नहीं होना चाहिए। सेमी स्किल में ही जोन बी में एक दिन का तीन सौ पैंतीस रुपया, आठ हज़ार सात सौ बीस रुपया मासिक, इससे कम नहीं होना चाहिए। अगर आप स्किल्ड के अंदर आते हैं, जोन ए में रहते हैं तो चार सौ चौदह रुपया एक दिन का और दस हज़ार सात सौ पचहत्तर रुपया मासिक। इसी प्रकार जोन बी में तीन सौ उनहत्तर रुपया एक दिन का, नौ हज़ार पाँच सौ तिरानवे रुपया मासिक। हाईली स्किल में आते हैं, जोन ए में चार सौ छप्पन रुपया एक दिन का और ग्यारह हज़ार आठ सौ इक्यावन रुपया मासिक, इससे कम नहीं होना चाहिए। हाईली स्किल में ही जोन बी में है तो चार सौ छः रुपया एक दिन का और दस हज़ार पाँच सौ चौवन रुपया, इससे कम नहीं होना चाहिए। दोस्तों, जो भी दर मैंने बताया है उसमें आपका बेसिक और डीए इंक्लूड होगा। दोनों को ऐड होने के बाद जो दर आपके कैटेगरी के हिसाब से बताया है उससे कम नहीं होना चाहिए। अगर उससे कम है इसका मतलब है आपको न्यूनतम वेतन का भुगतान नहीं किया जा रहा है। ऐसी स्थिति में आपका सवाल होगा कि हम इसके लिए क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको यही सुझाव दूंगा कि जहां भी काम करते हैं रिटर्न में जो नोटिफिकेशन मैं अभी आपको देने जा रहा हूं उसके आधार पे आप मांग करें और 15 से 20 दिन में अगर जवाब नहीं दिया जाता है या फिर आपका वेतन बढ़ा करके नहीं दिया जाता है तो आप अपने एरिया के लेबर कमिश्नर ऑफिस में उसी आ, मांग पत्र के आधार पे लिखित में शिकायत कर सकते हैं, जहां की जितना आपको कम दिया जा रहा है उसके 10 गुने हर्जाने की मांग कर सकते हैं। जब भी आप इस तरह का कंप्लेन करें तो उसका रिसीविंग जरूर लें। अगर आपको रिसीविंग नहीं दिया जाता लेबर विभाग के द्वारा तो एक कॉपी स्पीड या रजिस्टर्ड पोस्ट से जरूर भेजें। इसके बाद मैं आपको बता दूं कि अगर आप पश्चिम बंगाल के किसी भी स्थान पे सेंट्रल गवर्नमेंट के किसी विभाग में काम करते हैं, जैसे कि रेलवे हो गया, कोई नेशनलाइज बैंक जैसे कि स्टेट बैंक हो गया, पंजाब नेशनल बैंक हो गया, केनरा बैंक हो गया, यहाँ पे आप contract worker, outsource worker, daily wager आदि के रूप में काम करते हैं तो आपके लिए एक अलग न्यूनतम वेतन का प्रावधान होता है जिसको कि सेंट्रल स्फेयर का कहते हैं, जिसके बारे में हमने पहले जानकारी दे रखी है। उसका रेट्स आप जानना चाहते हैं तो यहाँ पे आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, जो कि 1 अप्रैल 2021 से कितना होगा उसकी हमने जानकारी दी है। अंत में इस जानकारी को डिटेल में पढ़ने के लिए और नोटिफिकेशन का कॉपी डाउनलोड करने के लिए आप हमारे ब्लॉग www.workervoice.in पर जा सकते हैं, जिसका वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। आपका कोई भी सवाल हो कमेंट्स में लिख करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करेंगे और अधिक से अधिक शेयर करेंगे ताकि अधिक से अधिक साथियों तक ये जानकारी पहुंच पाए। इसके साथ ही विदा लेता हूं, जल्द ही एक नई जानकारी के साथ मिलते हैं। धन्यवाद।